मद्धु प्रदेश सरकार ने निगम मंडलों में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की नियुक्ति कर दी है। चेयर्मैन और उपाध्यक्ष निगम मंडलों में पदभार ग्रहन कर रही है। इसी कड़ी में भुपाल में हाउसिंग बोट के चेयर्मैन आशुतोष तिवारी ने पदभार ग्रहन किया इस सुरान बीजेपी की प्रदेश अद्धेक्ष वीडी शर्मा सहित तमाम कारीकरता मौझूद रहे। मीडिया से चर्चा की दौरान आशुतोष तिवारी ने कहा कि जन्ता तक किस तरीके से हाउसिंग बोट का सरुकार पहुंचे इस पर ध्यान देने की जरूरत है अधिकारियों के साथ बैठक कर लंबित कारियों पर ध्यान दिया जाएगा। कि अभी जैसे पूर में उल्लेग किया है कि अपने जो बोड के हमारे अधिकारी करुचारी है उनके साथ बैठकर के बात्चीत करेंगे और जन्ता से सीधा सरोकार उन योजना हो का रहें तक कैसे हमारी बोड के माद्यम से उने नाव हो सकता है उसका हम सभी मिल्यून कर के प्रयास करेंगे, किसी प्रकार का कोई भी प्रजेक्ट अबर रोका हुआ है, तो उसके पीछे की बज़ा क्या है? यह अभी हम अपने सभी जो अधिनिस्त हमारे कर्मचारी अधिकारी हैं, इसे बात्चीत करेंगे और प्रयास करेंगे कि जिन कारणों से वो प्रोजेक्ट रुके हुए है वो जो भी समस्या हैं उनका हल हो उनका निदान हो और जो तैस समय सीमा हो उन तैस समय सीमा में वो सब प्रोजेक्ट पूरे हो सके हमारा पहला प्रयास होगा